Hi guys, welcome to Wealth Dekho dot com. मेरा नाम है देव। सो गाइस, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Nippon India Nifty 50 बीस के बारे में। जी हाँ, तो गाइस nippon India Nifty 50 bees ETF आखिर है क्या, इसके अंदर किसको इन्वेस्ट करना चाहिए, इसका ट्रैकिंग एरर कितना है, लॉन्ग टर्म आपको क्या स्ट्रैटेजी बनानी चाहिए इस ईटीएफ के अंदर इन्वेस्ट करने के लिए, सारी चीज़ें जानने को मिलेगी आपको एक ही वीडियो के अंदर। तो देखिए गाइस, अगर मैं बात करूँ निफ्टी 50 का, जी हाँ, तो पहले हम लोग समझ लेते हैं कि हमारे इंडिया के अंदर ना दो टाइप के इंडाइसेस चलते हैं, एक निफ्टी चलता है, एक यहाँ पे सेंसेक्स चलता है। तो अगर मैं निफ्टी की बात करूँ तो निफ्टी जैसे जैसे परफॉर्म करेगा वैसे यहाँ पे इसके जो अलाइन ईटीएफ होते हैं वो यहाँ पे परफॉर्म करते हैं। तो अभी अगर मैं राइट now बात करूँ तो मार्केट के अंदर मोर देन तीस बाईस से भी ज़्यादा यहाँ पे ईटीएफ जो है वर्कआउट करते हैं। लेकिन हमें जो इसके अंदर मेन इंपॉर्टेंट चीज़ देखनी पड़ती है वो देखनी पड़ती है इसकी लिक्विडिटी, इसका एक्सपेंस रेशियो और इसका ट्रैकिंग एरर। लिक्विडिटी का मतलब क्या है, यहाँ पे जो ईटीएफ होते हैं उसकी लाइव प्राइस चलती रहती है। मैं आपको एग्जांपल के साथ में समझाना चाहूँगा। मान लीजिए आज आप देख सकते हैं आज हमारा निफ्टी 50 अभी मार्केट ऑब्वियसली बात है लाइव है, तो 0.31 या 0.32% से यहाँ पे इंक्रीज हुआ है। तो यहाँ पे इसके अगेंस्ट में जो आप ईटीएफ यहाँ पे बाई करना चाहते हैं कि मान लीजिए आप बेसिकली यहाँ पे निप्पॉन इंडिया का ईटीएफ बाई करना चाहते हैं तो वो भी same kind of the percentage के अंदर ही यहाँ पे इंक्रीज होना चाहिए। साथ में गाइस यहाँ पे जो प्राइसिंग है वो यहाँ पे लाइव चलती रहती है, जैसे आप देख सकते हैं 188 यहाँ पे प्राइस लाइव चल रही है। और ये आपको जो है मार्केट जैसे रन करता है सुबह के 9 बजे से लेकर दोपहर के तीन बजे, साढ़े तीन बजे तक, तो उस टाइम पे आपको मार्केट जो प्राइस जो है यहाँ पे लाइव मिलेगी। साथ में अगर आप नीचे जाएंगे तो आप देख सकते हैं बाय ऑर्डर क्वांटिटी और सेल ऑर्डर क्वांटिटी। तो गाइस ये लिक्विडिटी यहाँ पे होनी चाहिए। कई बार क्या होता है कुछ ऐसे ईटीएफ होते हैं जिसके अंदर लिक्विडिटी बहुत ही कम होती है। जैसे अगर आप नीचे देखेंगे आपको एक टाटा का निफ्टी इंडिया डिजिटल ईटीएफ मिल जाएगा। इसके अंदर आप देख सकते हैं जो लिक्विडिटी है वो काफ़ी ज़्यादा लो है। तो ऐसे ईटीएफ के अंदर कभी भी आपको एंट्री नहीं माननी चाहिए, क्योंकि वहाँ पे क्या होता है अगर आपके अपने शेयर यहाँ पे खरीद भी लिए तो बेचने के लिए सेलर यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा कम होते हैं, तो कभी भी आप जल्दी से लिक्विडेट यहाँ पे नहीं कर पाओगे। उससे बेटर है आपको हमेशा एक ऐसा ईटीएफ चूज करना चाहिए जिसकी लिक्विडिटी सबसे ज़्यादा हाई है। और गाइस Nippon India Nifty 50 बीस जो है उसके अंदर यहाँ पे फॉल करता है। सेकेंड थिंग होती है गाइस एक्सपेंस रेशियो, यानी आप जो पैसा लगा रहे हैं कि मान लीजिए अभी राइट now जो प्राइस चल रहा है वो 188 रुपीज़ का यहाँ पे चल रहा है, तो अगर मैं यहाँ पे इस ईटीएफ के अंदर यहाँ पे एक सौ अट्ठासी रुपये लगा रहा हूँ तो मेरा जो पूरा पैसा है वो यहाँ पे इन्वेस्ट होना चाहिए। अगर मैं 5000 लगा रहा हूँ तो पूरा पैसा मेरा यहाँ पे इन्वेस्ट होना चाहिए। तो उसके ऊपर गाइस जो एक्सपेंस रेशियो है वो यहाँ पे काफ़ी कम होना चाहिए। तो यहाँ पे अगर मैं काउंट करूंगा तो 0.05% का सिर्फ एक्सपेंस रेशियो होता है। ऑब्वियसली अगर आप डीमैट अकाउंट के थ्रू बाई करोगे किसी भी ईटीएफ को तो आपके बहुत सारे जो सेबी का टर्नओवर चार्जेस होता है, ट्रांजेक्शन चार्जेस वगैरह होता है, वो डेफिनेटली यहाँ पे आपका लगेगा। प्लस अगर आपका डीमैट ब्रोकरेज भी चार्ज करता है तो वो भी आपका लगेगा। लेकिन अगर आप ओवरऑल एक तरह से कंपेरिजन करोगे ईटीएफ को तो उसमें आपको जो मेन देखना है कि उनकी मैनेजमेंट फीस क्या है, कि निप्पॉन इंडिया के जो मैनेजर्स है जो इसको हैंडल कर रहे हैं इस ईटीएफ को, वो अपनी क्या फीस चार्ज कर रहे हैं। तो गाइस उसके अंदर भी अगर आप कंपेयर करेंगे तो आप देख सकते हैं औरों की आपको 0.07 देखने को मिल जाएगी। थोड़ा सा आप नीचे जाएंगे तो आपको और ज़्यादा फीस देखने को मिल जाएगी। तो उसके कंपेयर में भी यहाँ पे निप्पॉन इंडिया का निफ्टी 50 बीस काफ़ी अच्छा माना जाता है, क्योंकि इसका एक्सपेंस रेशियो जस्ट पॉइंट जीरो फाइव परसेंट का है। इसके बाद में गाइस सबसे जो मेन इंपॉर्टेंट थिंग आती है ईटीएफ के अंदर आता है, वो आता है ट्रैकिंग एरर। ट्रैकिंग एरर का मतलब क्या है, मैं आपको देखो प्रैक्टिकल दिखाता हूं। जैसे गाइस आप लोगों ने यहाँ पे देखा अभी लाइव प्राइस जो है निप्पॉन इंडिया ईटीएफ का पॉइंट थर्टी परसेंट से आज ये इंक्रीज हुआ है। तो सेम अगर आप देखोगे निफ्टी फिफ्टी को भी तो वो भी ऑलमोस्ट इतना ही यहाँ पे इंक्रीज हुआ है। अब अगर इसका मैं कंपेयर करूंगा एक इंडेक्स म्यूचुअल फंड के साथ में, तो आप देख सकते हो इंडेक्स म्यूचुअल फंड के अंदर यूटीआई निफ्टी का काफी ज्यादा नाम आता है। अगर गाइस मैं इसके छह महीने की रिटर्न्स की बात करूँ तो आप देख सकते हो minus three point five one percent का यहाँ पे इसने रिटर्न जनरेट करके दिया है। वहीं पे अगर मैं कंपेयर करता हूँ निप्पॉन इंडिया निफ्टी फिफ्टी बीस को और छह महीने के रिटर्न्स को लेता हूँ तो आप देख सकते हैं हमारा जो निफ्टी फिफ्टी है वो basically minus one point seven five percent से गिरा हुआ है और जो ईटीएफ है उसने जो रिटर्न जनरेट करके दिया है वो minus one point two one percent का है, जबकि इंडेक्स जो फंड है वो डायरेक्टली डबल हो गया यानी कि माइनस थ्री परसेंट। तो गाइस आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा आपको डिफरेंस यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो ये जो चीज़ का जो डिफरेंस होता है वही कहलाता है आपका ट्रैकिंग एरर, और ये ट्रैकिंग एरर जो है सबसे कम होना चाहिए। तो गाइस यहाँ पे डेफिनेटली निप्पॉन इंडिया का जो निफ्टी फिफ्टी का बीस का जो ट्रैकिंग एरर है वो जस्ट पॉइंट जीरो थ्री परसेंट का है, जो कि मार्केट के अंदर as compare to other ETF यहाँ पे काफी कम माना जाता है। साथ में गाइस यहाँ पे मैं निप्पॉन इंडिया की निफ्टी फिफ्टी की एयूएम साइज की बात करूँ तो नौ हजार करोड़ से भी ज्यादा इसका एयूएम साइज है, यानी कि इतना पैसा इसके अंदर यहाँ पे जो है रोटेट हो रहा है। और गाइस इतना पैसा यहाँ पे और किसी भी अदर ईटीएफ में आपको देखने को नहीं मिलने वाला है। एक्सपेंस रेशियो मैं ऑलरेडी बात कर चुका हूँ, ट्रैकिंग एरर की भी मैं बात कर चुका हूँ, जबकि आप देख सकते हैं कैटेगरी का भी जो ट्रैकिंग एरर है वो at least point five five one percent का है, तो उसके कंपेयर में तो यार यहाँ पे काफी कम है। और इसकी मुझे सबसे अच्छी बात यहाँ पे यही लगती है कि यहाँ पे ईटीएफ को आप रियल टाइम के अंदर बाय कर सकते हैं। जैसे कि अगर मान लीजिए आज सुबह सुबह मार्केट ही दो परसेंट से गिर चुका है तो आप उसी टाइम पे यहाँ पे इस निप्पॉन इंडिया के निफ्टी फिफ्टी बीस के अंदर यहाँ पे जो अपनी बैट लगा सकते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं वीकली बेसिस पे जो है एसआईपी करता हूँ। तो गाइस हर बार जो मेरी क्वांटिटी है, जो एवरेज प्राइस है वो यहाँ पे मुझे अलग मिलती है। और अगर मैं एक लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पे बैट लगाता हूँ, हर वीक के अंदर मैं यहाँ पे अगर निफ्टी बीस को यहाँ पे बाय करना चाहता हूँ तो वो चीज़ भी पॉसिबल है और इससे मेरी एवरेज प्राइस भी यहाँ पे कम होती जाती है। साथ में गाइस अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है और मान लीजिए अगर आपके पास में लमसम पैसा वगैरह भी पड़ा हुआ है और अगर आपकी होल्डिंग कैपेसिटी है तो यहाँ पे आप लमसम भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। जब भी यहाँ पे मार्केट डाउन जाता है लाइव मार्केट के अंदर सीधे आप निप्पॉन इंडिया के ईटीएफ यहाँ पे लाइव बाय कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं मैं हर पीरियड के अंदर जब भी मार्केट डाउन जाता है मैं यहाँ पे सबसे पहले निप्पॉन इंडिया के ईटीएफ्स को यहाँ पे बाय करता हूँ। सो गाइस आप सिंपली यहाँ पे इंडेक्स इन्वेस्टिंग करना चाहते हैं और बिल्कुल कम ट्रैकिंग एरर यहाँ पे देखना चाहते हैं अपने इन्वेस्टमेंट के ऊपर, तो डाइस डेफिनेटली यहाँ पे आपको निप्पॉन इंडिया निफ्टी फिफ्टी बीस के साथ में जाना चाहिए लॉन्ग टर्म के लिए। और यहाँ पे आपका कभी भी पैसा जो है डूबने के चांसेस ऑलमोस्ट यहाँ पे जीरो परसेंट है अगर आप एक लॉन्ग टर्म होराइजन को लेके चलते हैं तो। So guys if you like this video please subscribe channel. अगर आप लोग के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। Thank you guys, thank you.